भारत में चौदह सितंबर को हिंदी दिवस क्यों मनाया जाता है? भारतीय संविधान के अनुच्छेद 343 के अनुसार 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को भारत की राजभाषा के रूप में स्वीकार किया गया। इसीलिए 14 सितंबर को प्रतिवर्ष हिंदी दिवस मनाया जाता है। भारतीय संविधान ने कितनी भाषाओं को मान्यता दी है? भारतीय संविधान ने बाईस भाषाओं को मान्यता दी है। हिंदी भाषा की कुछ बोलियों के नाम बताइए। हिंदी भाषा की कुछ बोलियाँ खड़ी बोली, अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी, भोजपुरी, हरियाणवी, मारवाड़ी आदि। व्याकरण हमें क्या सिखाता है? व्याकरण हमें भाषा के शुद्ध रूप लिखना, पढ़ना, बोलना सिखाता है। भारत में बोली जाने वाली कुछ भाषाओं के नाम लिखिए। हिंदी, गुजराती, पंजाबी, कन्नड़, राजस्थानी, तमिल, बांग्ला, असमिया। भारत के कुछ प्रदेशों के नाम के सामने उनकी भाषा पता करके लिखिए। पंजाब पंजाबी, उत्तर प्रदेश हिंदी, राजस्थान राजस्थानी, हरियाणा हरियाणवी, महाराष्ट्र मराठी, गुजरात गुजराती, तमिलनाडु तमिल, केरल मलयालम, पश्चिम बंगाल बांग्ला, आंध्र प्रदेश तेलुगु, बिहार हिंदी, मध्य प्रदेश हिंदी, कर्नाटक कन्नड़, असम असमिया। कोष्ठक में से उचित विकल्प छांटकर रिक्त स्थान पूरे कीजिए। भाषा के शुद्ध रूप का ज्ञान व्याकरण करवाता है। हरियाणवी डैश बोली है। मराठी भाषा की लिपि देवनागरी है। चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। विश्व में सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषाओं में हिंदी का स्थान तीसरा है। दिए गए चित्रों में से भाषा के किसी रूप का प्रयोग किया जा रहा है, लिखिए। मौखिक मौखिक, लिखित। सही उत्तर पर टिक का चिन्ह लगाइए। निबंध लिखना भाषा का रूप है, लिखित रूप होती है। परिवार में बोली सीखी जाने वाली भाषा कहलाती है मातृभाषा। कार्यालय कामकाज की भाषा कहलाती है राजभाषा। किसी स्थान विशेष की आम बोलचाल की भाषा कहलाती है बोली।